नमस्कार मित्रों, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Ujjwal Iq Zone में। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे भारत का संवैधानिक विकास, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट ऑफ इंडिया, उससे संबंधित तीस प्रश्न जो हर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, चाहे वह सेंट्रल लेवल का हो या स्टेट लेवल का हो। आइए शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए पहले क्वेश्चन से। पहले क्वेश्चन में दिया गया है, संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था। जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन बना है उसको पहले सभा बनाई गई, जो उसने निर्णय लिया कि कैसे संविधान बनेगा हमारे देश का। तो इसमें सदस्यों का जो चुनाव हुआ, उसमें सदस्य थे, तो उन सदस्यों का जो चुनाव हुआ था किस प्रकार हुआ था, तो ये आपको बताना है। इसमें आपको करेक्ट आंसर हम बता देते हैं। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रांतीय विधान सभाओं द्वारा। ना ही यह सीधे जनता द्वारा चुना गया था, ना ही भारतीय राजाओं के राज्यों के शासकों से नामांकन द्वारा, ना ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नामांकन द्वारा। किससे हुआ था? प्रांतीय विधान सभाओं द्वारा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। इसमें मिलान करने वाला है, आपको मिलान करना है। देखिए, नियंत्रण परिषद की स्थापना कब हुई थी? सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति कब मिली? गवर्नर जनरल की परिषद में कानून सदस्य की नियुक्ति कौन करता है? तो देखिए, इसकी मिलान करने के लिए है, तो हम मिलान कर लेते हैं इसका। इसमें पहला है नियंत्रण परिषद की स्थापना। तो नियंत्रण परिषद की स्थापना ये हो जाएगा पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा, पिट्स का भारतीय अधिनियम सत्रह सौ चौरासी द्वारा। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी भारत में? तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773, इसका हो जाएगा नियामक अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर। तीसरे का हो जाएगा भारतीय, तीसरे को हो जाएगा इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति चार्टर अधिनियम रेगुलेटिंग एक्ट आपको मिला था, वो तो सत्रह सौ तिहत्तर में हुआ था सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना। इसमें सी वाला सी तीसरे को हो जाएगा, तीसरे का तीसरा चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह में इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति मिली। गवर्नर जनरल की परिषद में कानून की कानूनी सदस्य की नियुक्ति कैसे कब हुई? चार्टर अधिनियम 1833 के द्वारा। तो इसका देख लेते हैं option number B is correct. अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था? तो ऊपर जैसे क्वेश्चन में दिया था कि रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा, तो option number A is correct. Bharat में कलकत्ता में उच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा पारित हुआ था। अगला देखते हैं, केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? तो यह भारत सरकार अधिनियम 1933, option number C is correct. Bharat सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा द्वैध शासन का अधिनियम स्थापित किया गया। अगला देख लेते हैं, भारत में उपनिवेशी शासन के संदर्भ में अठारह सौ तिरासी में इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था।
ऑप्शन नंबर ए, जहाँ तक अदालतों की दांडिक आधिकारिकता का संबंध था, भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रखना। तो सबसे महत्वपूर्ण बिल था इल्बर्ट बिल जो अठारह सौ तिरासी में दिया गया था। इसमें कहा गया कि जहाँ जहाँ भारतीय और यूरोपीय लोग थे उनको बराबर रखा गया। तो option number A is correct. इसका है जहाँ तक अदालतों की दांडिक आधिकारिकता का संबंध था, भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रखना इस बिल के अंतर्गत। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है। जो भारत अध्यादेश जारी करता है वो किस कि, किस अधिनियम के द्वारा लिया गया है? तो भारत सरकार अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यूपी पीसीएस 2008 में पूछा गया है कि राष्ट्रपति की जो अध्यादेश जारी करने की शक्ति वो कहाँ से लिया गया? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 में। भारतीय विधान पालिका प्रथम बार द्विसदनीय कब बनी? द्विसदनीय बनाई गई भारत सरकार अधिनियम आपको क्वेश्चन में कब बनाई गई? तो option number C is correct. भारतीय विधान पालिका प्रथम द्विसदनीय बनाई गई उन्नीस सौ उन्नीस के भारत सरकार अधिनियम द्वारा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उन्नीस सौ उन्नीस में के भारत शासन अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख विशेषताएं हैं? आपको उन्नीस सौ उन्नीस के शासन अधिनियम की कौन सी विशेषताएं उसको बताना है। इसमें है प्रांतों की सरकारी कार्य सरकारी सरकार में द्वैध शांति की व्यवस्था, मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन मंडलों की व्यवस्था, केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायनी शक्ति का हस्तांतरण। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा केवल एक और तीन, दूसरा इसका गलत है। तो पहला हो जाएगा प्रांतों की कार्यकारिणी, ये सही जवाब प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैध शासन की व्यवस्था और केंद्र द्वारा प्रांतों को विधानिक शक्ति का हस्तांतरण। तो option number C is correct, केवल एक और तीन। अगला देख लेते हैं, भारत परिषद की समाप्ति किसके द्वारा की गई? भारत परिषद की समाप्ति किसके द्वारा की गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1935, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा भारत परिषद की समाप्ति की गई। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस अधिनियम किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? वह कौन सा अधिनियम था जिसमें भारतवासियों ने पहली बार प्रशासन में हिस्सा लिया अपने देश की? तो आंसर हो जाएगा option number A, charter act 1833 के द्वारा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी थे। Option number B is correct. अगला देख लेते हैं, 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्य का कार्यपालक परिषद के उपसभापति थे। 1946 में जो कैबिनेट मिशन था उसमें निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालक परिषद के उपसभा सभा उपसभापति थे। आपको देखना doctor S Radhakrishnan, Jawaharlal Nehru, C Gopalachari और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका हो जाए करेक्ट आंसर जवाहरलाल नेहरू।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। संविधान सभा के चुने हुए अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के चुने हुए अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो आपको पता होगा, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान कब शामिल किया गया था? किस अधिनियम द्वारा? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। Option number A is correct. Bharat की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो वही सेम प्रश्न है दूसरे शब्द में, तो इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। चाहे आपसे पूछ ले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, वो भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? तो आपको बताना है सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया। देख लेते हैं ऑप्शन, स्वराज पार्टी ने, कांग्रेस पार्टी ने, मुस्लिम लीग ने या सर्वदलीय सम्मेलन ने। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वराज पार्टी ने सबसे पहले संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार किया, वो भी 1934 में। तो option number A correct, Swaraj party ने 1934 में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन कौन से कथन संविधान सभा के विषय में नहीं है? वह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी। ये संविधान सभा के विषय में है, ना कि हमारे देश पे। जो संविधान बनाए उस सभा के बारे में है कि वह कैसे चुना गया प्रतिनिधियों को, तो वह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी, वह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी, वह बहुदलीय निकाय थी, उसने अनेक समितियों के माध्यम से कार्य किया। तो इसमें देख लीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें है नहीं थी। इसमें क्वेश्चन में पूछा है नहीं थी, क्वेश्चन में पूछा निम्नलिखित में से कौन कौन से कथन संविधान सभा के विषय में नहीं है, सही नहीं है। तो कौन सही नहीं है? वह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी, और, और क्या है इसमें, वह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम था। तो पहला और दूसरा, option number A is correct. अगला देख लेते हैं। वेवेल योजना के अनुसार, वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती थी। कारण, अच्छा कथन इसका है, वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुसलमान सदस्यों की संख्या समान होती थी। इसका कारण क्या है? वेवेल का विचार था ऐसी व्यवस्था से भारत का बंटवारा बच जाता। तो इसको देख लेते हैं, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर है कथन सही है। वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती थी, लेकिन कारण इसका गलत है कि उसमें ऐसी व्यवस्था से भारत का बंटवारा बच जाता, लेकिन बंटवारा फिर भी हुआ, इसलिए option C is correct answer. कथन सही है, कारण गलत है। भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई। भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई ये सबको पता होगा। 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान को बनाने हेतु संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? संविधान को बनाने हेतु कुल कितने अधिवेशन हुए थे? भारतीय संविधान को बनाने हेतु संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो आपको पता होगा। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन यूपी पीसीएस एम 2005 में पूछा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संविधान को बनाने हेतु संविधान सभा के कुल बारह अधिवेशन हुए थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को पंद्रह वर्ष के लिए स्थगित करने की बात किसने कही थी? पंद्रह वर्ष के लिए स्थगित करने की बात किसने कही थी? ऑप्शन देख लेते हैं। Doctor Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru, Maulana Azad, doctor B R Ambedkar. तो question number C is correct, Maulana Azad ने यह बात कही थी पंद्रह वर्ष वाली। आगे देखते हैं, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियाँ किसको दी गई थी? संघ में अवशेष शक्तियाँ उन्नीस सौ पैंतीस अधिनियम द्वारा किसको दी गई थी? संघीय विधान पालिका को, प्रांतीय विधानमंडल को, गवर्नर जनरल को या प्रांतीय गवर्नर को? तो option number C is correct, governor general को संघीय शक्तियाँ प्राप्त थी। आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित में से संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था, उसके बारे में देख लेते हैं। समिति का अध्यक्ष कौन था, उसका करेक्ट आंसर आपको देख लेते हैं, doctor B Jawaharlal Nehru. Option में है B R Ambedkar, J B Kripalani, Alladi Krishnaswami Ayyar, ये तीनों नहीं हैं। संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधानसभा चुनाव में किस राज्य में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त किया? जो 1935 का चुनाव कराया गया था विधानसभा, उसमें राज किस राज्य में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त किया? मद्रास, बिहार, उड़ीसा, बंगाल में उसने नहीं प्राप्त किया था। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Bengal. Option number D is correct. अगला देखते हैं, किस कानून के तहत वायसराय को अपनी कार्यकारिणी के सदस्यों की संख्या में वृद्धि का अधिकार दिया गया? किस कानून के तहत वायसराय को अपनी कार्यकारिणी के सदस्यों की संख्या में वृद्धि का अधिकार दिया गया? क्या हो जाएगा? अठारह सौ इकसठ correct answer, option number A. निम्नांकित में से कौन सा एक भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किया गया किया हुआ महत्वपूर्ण और अस्थायी अवयव नहीं है? देश के लिए लिखित संविधान नहीं है, तो पहला ही ऑप्शन गलत हो जाए क्योंकि हमको देश के लिए लिखित संविधान ही चाहिए था उस अधिनियम से। तो option number A is correct क्योंकि यहाँ इसमें नहीं पूछा है। अगला देख लेते हैं, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार कब हुआ था? भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार कब हुआ था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। दो वर्ष अट्ठारह माह कितने दिन लगे थे? दो वर्ष अट्ठारह माह और ग्यारह दिन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तो संविधान कब तैयार होता? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। जिस दिन हम क्या मनाते हैं? गणतंत्र दिवस मनाते हैं, रिपब्लिक Republic day. Republic day हम लोग मनाते हैं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो भारतीय संविधान कब लागू हुआ? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। संविधान सभा के सम्मुख, संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? जवाहरलाल नेहरू जी ने। संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्ताव प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? जवाहरलाल नेहरू ने। इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं। नहीं नहीं, आगे भी है। भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन में से किसमें उल्लेखित योजना पर आधारित है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन I S दो हज़ार बारह में पूछा गया है कि भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन, जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन है इनके बीच में किसमें उल्लेखित योजना के आधार पर है? तो ऑप्शन नंबर इसका मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ। तो दोस्तों ये थे हमारे टॉप थर्टी क्वेश्चन। आगे भी वीडियो जारी रहेगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।